Hello dear learners, PG is here and welcome you in PG Point. देखिए आज आपका चैप्टर नंबर ट्वेल्व है जो कि प्रधानाचार्य विद्यालय पर्यवेक्षक के रूप में कैसे कार्य करता है, यानी कि कोई principal as a school supervisor कैसे काम करता है, इसके विषय में हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हम चाहेंगे कि अगर आप चैनल पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक शेयर कमेंट्स कर दीजिएगा वीडियो के एंड में, ठीक है। शेयर तो आपको अभी करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि आप लोगों का एग्जाम है तो first of all very very all the best for this exam. और बाकी के मैं आपको बता दूं, इसी वीडियो इसी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट में आपको तीन मॉडल पेपर्स का सोल्यूशन, एक कैंपस पेपर का सोल्यूशन, एक शॉर्ट क्वेश्चंस के रिगार्डिंग कंप्लीट मैराथन मिल जाएगी। इन इनको तो आपको देख के ही जाना है। साथ में जो भी लॉन्ग क्वेश्चंस हैं उनके इंपॉर्टेंट हेडिंग्स को रिमाइंड करते हुए आपको अपने आंसर को लिखना वगैरह होगा, ठीक है। प्रश्न संख्या एक क्या कह रहा है, विद्यालय पर्यवेक्षक के रूप में प्रधानाचार्य की भूमिका का वर्णन कीजिए। One of the most important question for exam point of view, ठीक है। तो विद्यालय के प्रशासन व प्रबंधन यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट के लिए प्रधानाचार्य की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि उसे विद्यालय में प्रशासक की भूमिका निभानी पड़ती है। शिक्षण के क्षेत्र में जहां उसे छात्र छात्र शिक्षक छात्र शिक्षक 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 निरीक्षक शिक्षक अभिभावक आदि के संबंधों को संतुलित एवं निरीक्षित करना पड़ता है, वहीं उसे <clears throat> साथ ही शिक्षकों का भी नेतृत्व करना पड़ता है। प्रधानाचार्य के लिए यह आवश्यक हो जाता है कि विद्यालय व समाज के बीच कुशल संचालन द्वारा वह समाज की मांगों की अपूर्-, आपूर्ति करते हुए मधुर संबंध स्थापित कर सके। इस संदर्भ में उस, उसे इस भूमिका को हम निम्न संदर्भ में देख सकते हैं। विद्यालय के लक्ष्य व उद्देश्य के संदर्भ में आप समझो यहाँ पर कि एक प्रिंसिपल का, एक प्रधानाचार्य का क्या निर्देश होता है किसी भी स्कूल के एम्स को, किसी भी स्कूल के गोल्स को लेकर के, ठीक है। तो देखो, विद्यालय उन भावी नागरिकों का निर्माण किया जाता है जिनके ऊपर समाज एवं राष्ट्र विश्व के कार्यों का संचालन का भार होता है। सीधी सी बात है कि अगर आज हम एक छोटे से बच्चे को एजुकेशन दे रहे हैं तो कल वो एक देश का क्या बनेगा भैया, जिम्मेदार नागरिक बन रहा होगा। तो इस प्रकार प्रधानाचार्य को बड़ी बड़ी दूरदर्शिता, मतलब कि हमारा बहुत, मतलब उनका विजन जो होता है वो बहुत अल्टीमेट होता है, बहुत सारे निश्चित लक्ष्य उद्देश्यों को लेकर के चलना होता है एक प्रधानाचार्य को। समाज की विद्यालय से अपेक्षाओं के अनुरूप विद्यालय के उद्देश्यों से शिक्षकों को परिचित कराना, साथ में विद्यालय संसाधनों का प्रभावी अध्यापन व अधिगम प्रवृत्तियों में लगाव, शिक्षकों एवं छात्रों की समस्याओं से निकट का परिचय प्राप्त करना, उसके अलावा छात्रों की समस्याओं, आधुनिक बाल विकास समायोजन आदि के निदान व उपकरण हेतु कदम उठाना, शिक्षकों की विशेष योग्यताओं के विकास के अवसर प्रदान करना, साथ में मानवीय संबंधों में परस्पर विश्वास उत्पन्न करना व सहयोग को बढ़ावा देना, भावी अधिगम चुनौतियों हेतु छात्रों को तैयार करना और शिक्षकों को व्यावसायिक विकास के अवसर भी प्रदान करना, साथ में सेवारत प्रशिक्षण कार्यक्रमों का नियमित आयोजन करना। यानी कि मान लीजिए जैसे आपने देखा कि कोविड आया अब इससे पहले जो टीचर्स थे वो ब्लैक बोर्ड पे पढ़ा रहे थे, है ना, उन्होंने जूम पे मीटिंग्स अटेंड करना शुरू कर दिया, ऑनलाइन क्लास करना शुरू कर दिया, है ना। तो ये सब टेक्नोलॉजी को सीखना तो नियमित यानी कि टाइम टू टाइम पे जो भी चीज़ें बदलाव आ रहे हैं उनको अपने शिक्षकों तक, अपने स्कूल में उन सुविधाओं को उपलब्ध करवाना, ये सब आपके किसके काम होते हैं, एक प्रधानाचार्य के काम होते हैं। अगर प्रधानाचार्य की पर्यवेक्षक के रूप में भूमिका की बात करें तो प्रधानाचार्य सर्वप्रथम शिक्षक है, फिर प्रशासक या पर्यवेक्षक। प्रधानाचार्य द्वारा शिक्षण कार्य न केवल शिक्षकों के मार्गदर्शन अर्थ आवश्यक है, बल्कि ये उसके लिए छात्रों के समीप आने का सबसे महत्वपूर्ण साधन है। इससे वह विद्यालय की चारित्रिक भावना को और उन्नत बनाने के लिए मुख्य भूमिका निभाता है। वह विद्यालय के शिक्षण कार्य के स्तर को उन्नत बनाने का भी कार्य करता है। प्रधानाचार्य का एक मुख्य कर्तव्य ये भी है कि वह विद्यालय में शिक्षण के स्तर को उच्च बनाए। इसके लिए उसे विद्यालय में उपयुक्त व यथेष्ट शैक्षिक सामग्री की व्यवस्था करना अति आवश्यक है। इसके अतिरिक्त नवीन शैक्षिक सिद्धांतों और प्रतिक्रियाओं को व्यवहारिक रूप प्रदान करें तथा विद्यालय में उन शिक्षण विधियों व सहायक सामग्री जो आपके टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स होते हैं, ऐसे उसको टीचिंग मेथड्स यूज़ के प्रयोग पर बल देना चाहिए जिनके द्वारा जो बच्चा है वो आसानी से चीज़ों को सीख सके। इसके साथ ही शिक्षण कार्य के स्तर को उन्नत बनाने के लिए विद्यालय में व्यावसायिक साहित्य की व्यवस्था करें तथा नवीन विधियों एवं युक्तियों के प्रयोग के लिए आवश्यक कदम भी उठाएँ। प्रधानाचार्य के पर्यवेक्षक के रूप में कुछ कार्य होते हैं। क्या कार्य करने पड़ते हैं, मतलब एज अ सुपरवाइजर प्रधानाचार्य को, तो सबसे पहले कक्षा शिक्षण का अवलोकन, यानी कि जो क्लास में आप पढ़ रहे हैं, जो टीचर आपको पढ़ा रहा है, उसका अवलोकन करना कि सही टीचिंग मेथड्स के साथ में टीएलएम का यूज़ करके पढ़ा रहा है कि नहीं पढ़ा रहा है, यहाँ जहाँ पर उसको वैज्ञानिक विधि का प्रयोग करना है या बच्चों को प्रयोगात्मक विधि के माध्यम से सिखाना है, कहीं वो लेक्चर मेथड के माध्यम से तो नहीं सिखा रहा है, तो इन सब का अवलोकन कौन करता है, प्रधानाचार्य। शिक्षकों द्वारा कक्षा में दिए गए कार्य के पर्यवेक्षण करना, प्रधानाचार्य द्वारा शिक्षकों को दिए गए प्रदत्त कार्य का पर्यवेक्षण करना, ये सब प्रिंसिपल्स के क्या होते हैं, प्रधानाचार्य के काम होते हैं। उसके बाद में कक्षा शिक्षण का अवलोकन करना, अभी हमने आपको बता ही दिया है। प्रधानाचार्य तथा शिक्षक के बीच एक सद्भाव बढ़ाने की दृष्टि से, साथ में शिक्षक की प्रगति के मूल्यांकन की दृष्टि से, सब कुछ सीखने की प्रक्रिया के दृष्टिपात करने की दृष्टि से, शिक्षक के शिक्षण व अच्छे कमजोर पक्ष को जानने की दृष्टि से पर्यवेक्षण बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब कक्षा शिक्षण के द्वारा कुछ ऐसे उद्देश्य हैं जिनको हम पूरा कर सकते हैं। पहला, कक्षा की समस्याओं के बारे में जानकारी हो जाती है, शिक्षक की कक्षा शिक्षण संबंधित कठिनाइयों का ज्ञान हो जाता है। इसी सबसे हमको शिक्षक की सहायता करने और उन्हें सुझाव देने का आधार मिलता है। शिक्षकों की प्रगति का मूल्यांकन किया जा सकता है, सीखने की सभी प्रक्रियाओं पर ध्यान दिया जाता है, विद्यार्थी के स्तर का ज्ञान होता है, विद्यार्थियों को सीखने संबंधी कठिनाइयों का ज्ञान होता है, शिक्षक और प्रधान के मध्य परस्पर आपसी संबंध बनाने का साथ मिलता है। शिक्षकों द्वारा कक्षा में दिए गए कार्य का पर्यवेक्षण की अगर मैं बात करूँ, शिक्षकों द्वारा कार्य में दिया गया कार्य भी पर्यवेक्षण को निदानात्मक भूमिका के अंतर्गत आता है। जो कार्य शिक्षक कक्षा में करता है, जैसे अध्यापन के समय पाठ का सारांश देना, गृह कार्य देना, प्रायोगिक कार्य करवाना, इन सब का भी अवलोकन प्रधानाचार्य के द्वारा किया जा सकता है टाइम टू टाइम पर। प्रधानाचार्य द्वारा शिक्षक को दिए गए प्रदत्त कार्य के पर्यवेक्षण, यानी शिक्षक का कार्य न केवल बालक का मानसिक विकास करना है, वरन उसे शारीरिक, सामाजिक, संवेगात्मक आदि विकास का भी ध्यान रखना होता है, ताकि वह बालक का सर्वांगीण विकास कर सके। इसके लिए अतिरिक्त पाठ्य सहगामी क्रियाओं का संकलन करना पड़ता है, जैसे साहित्यिक, सांस्कृतिक, खेलकूद, शैक्षिक भ्रमण आदि। कभी कभी विज्ञान मेला, सामाजिक कैंप, इन सब का भी आयोजन करना पड़ता है। यद्यपि ये सभी कार्य वस्तुतः शैक्षिक ही हैं जो बालक को विभिन्न योग्यताओं का विकास करते हैं। ठीक ढंग से इन क्रियाकलापों को करने वाले शिक्षक तथा वे शिक्षक जो इन प्रवृत्तियों का संचालन नहीं करते, उनको मार्गदर्शन करने में प्रधानाचार्य को इन कार्यों का भी पर्यवेक्षण करना पड़ता है। प्रधानाचार्य शिक्षकों की रुचि तथा कार्यभार वितरण के आधार पर विभाजन करते हैं। ये कार्य बारी बारी से शिक्षकों में बदलते रहते हैं ताकि अधिकाधिक क्षेत्रों में अधिक निपुणता प्राप्त हो सके। जब प्रधानाचार्य शिक्षकों की शैक्षिक शिक्षेतर योग्यताओं, उनकी विशेषताओं, उनकी त्रुटियों तथा सीमाओं को जान लेता है तो ये आवश्यक हो जाता है कि नीचे स्तर के कार्यों को ऊपर उठाने के लिए तथा औसत स्तर के कार्यों को श्रेष्ठ स्तर बनाने के लिए नियमित रूप से मार्गदर्शन दिया जाए। और ये काम किसका होता है? प्रिंसिपल का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्थागत क्रियाओं के सुशासन हेतु प्रधानाचार्य की भूमिका स्पष्ट करिए। देखिए, किसी भी शैक्षिक संस्था के परिवेश में प्रधानाचार्य वह धुरी होता है जिस पर विद्यालय की संपूर्ण गतिविधियाँ क्या करती हैं, निर्भर करती हैं। यदि संस्था का प्रधानाचार्य कुशल व सक्षम है तो संस्था को अच्छी तरह शासित किया जा सकता है, क्योंकि प्रधानाचार्य की कुशलता उसके सफल नेतृत्व, वैयक्तिक गुण, अनुभव, योग्यता एवं कार्यकुशल पर ता पर ही आधारित होती है। विद्यालय अपने निर्धारित लक्ष्यों की ओर उन्मुख होता है। इस प्रकार संस्थागत क्रियाओं के सुशासन हेतु प्रधानाचार्य को कुछ कार्य करने पड़ते हैं। नंबर एक, कि प्रधानाचार्य को समस्त संस्था विद्यालय की गतिविधियों को सफलतापूर्वक नियोजन करना चाहिए, जिसके अंतर्गत उसे किन अध्यापकों को किस प्रकार के दायित्व सौंपने हैं से लेकर के वर्ष भर का कैलेंडर बनाने का भी कार्य शामिल होता है। वर्ष भर का कैलेंडर तैयार करते समय प्रधानाचार्य को जिन बातों का ध्यान रखना चाहिए वे निम्न है। किस प्रकार से कि विभिन्न पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं का कब कब आयोजन करना है, वर्ष में कितने अवकाश होंगे, साथ में विद्यालय का अंतिम कार्य दिवस क्या होगा, अर्धवार्षिक व वार्षिक परीक्षाएँ कब होंगी, इसके साथ ही प्रवेश प्रक्रिया क्या अपनाई जाएगी, यानी कि नए बच्चों का एडमिशन किस बेसिस पे लिया जाएगा, है ना। इन सब का गठन करना, समिति बनाना, है ना, इनकी जाँच करना, सब प्रधानाध्यापक के अंतर्गत आएगा। किसी भी संस्था के शासन की रीढ़ क्या होती है, वह शिक्षण कार्य ही होती है। तो हम कह सकते हैं कि प्रधानाचार्य को वो हर संभव प्रयास करना चाहिए जिसमें शिक्षण के स्तर को ऊपर उठाया जा सके। इसके लिए उसे शिक्षण में विभिन्न विधियाँ, तकनीकी और सामग्रियों का प्रयोग करना चाहिए। शिक्षकों को भी अपने शिक्षण स्तर को सुधारने हेतु व्यावसायिक साहित्य का अध्ययन करने तथा विभिन्न सेमिनारों व वर्कशॉप में भाग लेने हेतु प्रेरित करना चाहिए। प्रधानाचार्य को ये भी देखना चाहिए कि उसे अपनी भूमिका संस्था में किसी बोर्ड द्वारा संचालित पाठ्यक्रम को चलाना है और इसके बाद उसका दायित्व है कि अनुरूप उचित पाठ्यपुस्तक का भी चयन करना है, जिसके लिए उसे छात्रों की रुचियों, क्षमताओं, आवश्यकताओं एवं योग्यताओं का ध्यान रखना चाहिए। साथ ही जब वह पाठ्यपुस्तक का चयन करे तो इस बात पर भी ध्यान दे कि अमुक पाठ्यपुस्तकें छात्रों के चिंतन, निर्णय, कल्पना व विश्लेषण शक्ति का विकास करने में समर्थ हैं भी या नहीं। संस्थागत सुशासन हेतु प्रधानाचार्य को अच्छे पर्यवेक्षक की भूमिका निभाते हुए विद्यालय की सभी गतिविधियों का पर्यवेक्षण करना चाहिए और ये देखना चाहिए कि सभी क्रियाएँ उचित रूप से योजना अनुसार चल रही हैं या नहीं चल रही हैं और जहाँ भी उसे आवश्यकता अनुभव हो वहाँ उसे एक मित्र, मार्गदर्शक, अनुभवी एवं परिपक्व अधिकारी की भूमिका निर्वाह करनी चाहिए। ठीक, और उसका दृष्टिकोण आलोचनात्मक ना होकर के कैसा होना चाहिए, एक एक प्रधानाध्यापक का सुधारात्मक होना चाहिए। इस संदर्भ में प्रधानाचार्य को नियमित रूप से विभिन्न कक्षाओं के शिक्षण कार्य की देखभाल अहस्तक्षेपकारी के अनुसार करनी चाहिए और पर्यवेक्षण के दौरान उसे किसी शिक्षक के शिक्षण में सुधार आवश्यकता अनुभव भी होती है तो उसे अध्यापक को सुझाव देना चाहिए, परंतु अपने निर्णय उस पर थोपने नहीं चाहिए। इसके साथ ही कार्यालय की पत्रावली, रजिस्टर आदि का भी नियमित निरीक्षण करना चाहिए। उसे इस बात का पर भी ध्यान देना चाहिए कि सभी आवश्यक पत्रों तथा का यथा समय उत्तर दिया गया है या नहीं, विशेषकर बजट संबंधी पूरे कार्य पूर्ण है या नहीं है। दूसरा महत्वपूर्ण क्षेत्र छात्रावास का निरीक्षण है, जहाँ उसे देखना चाहिए छात्रों के रहने, पीने के पानी के भोजन की व्यवस्था सब सुविधा उचित तरीके से है या नहीं। प्रधानाचार्य के पर्यवेक्षण संबंधी कार्य में अध्यापकों के दायित्व का विभाजन एक अहम कार्य है। उसे शिक्षकों की वास्तविक योग्यता उनकी रुचि के अनुसार देनी चाहिए। कार्य निर्धारण नीति में भी प्रधानाचार्य को निष्पक्ष तरीके से सभी को समान कार्य सौंपना चाहिए। इसके लिए उसे अधिनायकवादी दृष्टिकोण को अपनाते हुए विकेंद्रीकरण की नीति अपने सहयोगियों की राय लेते हुए अपनानी चाहिए। इसके साथ ही कार्य की निगरानी भी आवश्यक है। प्रधानाचार्य को संस्था में पढ़ाने वाले शिक्षकों को भी समय समय पर समुचित निर्देशन देते रहना चाहिए, परंतु उनकी अभिवृत्ति निर्देशन प्रक्रिया के प्रति सकारात्मक होनी चाहिए, जिससे वह छात्रों व अध्यापकों को सही दिशा की ओर उन्मुख कर सकें। इन सभी कार्यों के साथ प्रधानाचार्य का मूल्यांकन का भी महत्वपूर्ण कार्य करना पड़ता है। अतः उसे चाहिए कि वह पूरे स्कूल की संपूर्ण व्यवस्था का निष्पक्ष मूल्यांकन कर सके। ये मूल्यांकन सतत प्रक्रिया के रूप में किया जाना चाहिए, जिसमें इस बात का प्रयास होना चाहिए कि संगठन के लक्ष्यों को किस सीमा तक प्राप्त किया जा रहा है। उसे मूल्यांकन परिणामों के आधार पर विद्यालय के छात्रों की प्रगति के स्तर को भी जांचना चाहिए व आवश्यक कदम उठाने चाहिए। इसके लिए साथ ही उसे समय समय पर आयोजित होने वाली पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं का भी मूल्यांकन करना चाहिए, चाहे और ये पता लगाना चाहिए कि क्रियाएँ अपने उद्देश्य में किस सीमा तक प्राप्त हो पाई हैं। इस संदर्भ में उसका दृष्टिकोण आलोचनात्मक ना होकर के कैसा होना चाहिए, सुधारात्मक ही होना चाहिए। देखो लघु, अब जरूरी नहीं कि जैसे लघु उत्तरी में मान लो ये वाले क्वेश्चन है तो क्या ये मैम मैम लॉन्ग में नहीं बन सकते? हमने कहा बिल्कुल बन सकते हैं। या जो आप शॉर्ट में पढ़ रहे हो तो क्या मैम जो आपने लॉन्ग में दो क्वेश्चन पढ़े क्या वो शॉर्ट में नहीं बन सकते? तो सब बन सकते हैं।
तो इसकी शॉर्ट क्वेश्चन वाली क्लास भी देख करके जाइएगा, यहाँ से क्वेश्चन पक्का बनेगा क्योंकि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये आपका लास्ट चैप्टर, इसके जो भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है वो भी हम इसको फटाफट से कंप्लीट करवा देंगे। तो अभी आपको क्या करना है, फटाफट से वीडियो देख ली है तो इसको एक बार अपने आप से दिमाग से एनालिसिस करो कि जब भी आप अपने प्रिंसिपल को देखते थे तो वो क्या-क्या काम करते थे, उनके ऊपर कितना प्रेशर एंड ऑल था, तो वो चीज़ें आपको स्मरण में रह जाएंगी। ठीक, ये थी एक छोटी सी जानकारी। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट क्लास के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye. अपना ध्यान रखिएगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर करते रहिएगा। धन्यवाद।